वहीं हमारे संवाददाता स्पर्श शर्मा ने Haryana congress के प्रदेश प्रभारी Deepak babaria से भी खास बातचीत की है, सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
हरियाणा प्रभारी Deepak babaria जी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। सर, आ, किस तरीके से देखें राहुल गांधी की जो संसद सदस्यता है वो वापस होती हुई नजर आई है, तमाम कार्यकर्ताओं ने जश्न भी जो है मनाया था।
कार्यकर्ता तो जश्न मनाएंगे, मगर पूरी देश की जनता ने जश्न मनाया और मैं समझ रहा हूं कि पूरी देश की जनता इसलिए खुश है कि अधर्म की जो राजनीति चल रही है उसमें कहीं ना कहीं उसको एक बड़ा सेटबैक मिला हुआ है। ये जो भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री जी की जो नीति रीति बनी रही है उसको एक बड़ी लपड़ा से लगी हुई है, ऐसी मेरी समझ है।
सर, आ, संसद में वापस लोकसभा में देखने को मिलते हुए नजर आएंगे, आ, इसका सीधे तौर पर फायदा समझने की हम कोशिश करें तो आने वाले समय में पांच राज्यों में चुनाव भी हैं, फिर आम चुनाव देखने को मिलते हुए नजर आएंगे। कांग्रेस हमेशा से ये कहती हुई नजर आती थी कि राजनीति कहीं ना कहीं होती हुई नजर आई इस पूरे मसले पर।
निश्चित रूप से it was a politically motivated पूरी एक जो है कार्य-, कार्यवाही हुई। सुप्रीम कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए रोक लगा दी और आने वाले दिनों में इन्होंने जो गलत किया है उसकी शिक्षा भी प्रजा उसको करेगी।
सर, इसके अलावा आज, अ, दिल्ली में हरियाणा आएगा, क्या रूपरेखा सर, किस तरह की तैयारी?
आज जो है हमारी जो मीटिंग होने जा रही है उसमें खड़गे साहब और राहुल गांधी जी की ओर से Haryana congress की प्रिपेयर्डनेस क्या है, हम लोग क्या चुनौती के सामने के लिए क्या-क्या कर रहे हैं, उसका संज्ञान लिया जाएगा। हमारी कोई समस्या होगी तो उसको भी वो, उसका भी समाधान ढूंढने का प्रयास करेंगे और साथ-साथ मार्गदर्शन भी करेंगे। और ये पूरे जो परिस्थिति हुई बनी हुई इसमें ये आज की जो मीटिंग है उसमें प्रदेश के जो बड़े लीडर हैं, विधायक होते हैं या सांसद के होते हैं या मंत्री होते हैं, वो सब तो होंगे, मगर उसके साथ-साथ समाज के पिछड़े हुए वर्ग के लोग जो हैं, श्रमिक भी हो सकते हैं, फार्मर्स भी हो सकते हैं, वो सभी सेक्शन के प्रतिनिधि को भी जो है आमंत्रित किया गया है कि जिसकी वजह से वो लोग भी अपने मन की बात वहाँ रख सकें।
सर, आ, आ, कई सारे मसले हैं, आ, चाहे संगठन की बात करें, 2024 के लोकसभा चुनाव की बात करें, विधानसभा चुनाव की बात करें, इन तमाम चीज़ों को लेकर किस तरीके से यूनाइटेड देखने को मिलती हुई नजर आई, ये महत्वपूर्ण फोकस रहेगा?
बिल्कुल, जो है कांग्रेस पार्टी में मैं समझ रहा हूँ पूरी यूनिटी जो है बन चुकी है और सभी जो है कार्यकर इत-, वो बात से तो निश्चित रूप से, अ, सतर्क हो गए हैं कि भारतीय जनता पार्टी इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाना चाहती है, तो भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा हो इस प्रकार की कोई, कोई कार्य-, कार्रवाई नहीं करेंगे। अपनी पॉलिटिकल एस्पिरेशंस उसकी जगह पे होते हैं, मगर पार्टी को कोई नुकसान पहुंचे वो कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। वो बात मैं, मैं पूरा का पूरा, अ, एश्योर्ड हूँ, ऐसा मैं फील करता हूँ।
सर, एक अंतिम प्रश्न, नूंह की घटना को लेकर अभी तक जो कार्रवाई रही, आ, उसको किस तरीके से आप देख रहे हैं सर?
मैं समझ रहा हूं कि भारतीय ये देश के इतिहास में इवन ब्रिटिशरों के शासन में भी देख लें, उन्होंने जो बर्बरतापूर्ण तरीके से ये सभी लोगों के घर उजाड़ रहे हैं, बुलडोजर घुमा रहे हैं, सरकार खुद ही जो नफरत की राजनीति फैला रही है, सरकार खुद ही जो है शांति का भंग हो जाए ऐसी कार्रवाई कर रही है, उसकी साक्षी बन रही है, उसको मदद कर रही है, ये देश ने कभी नहीं देखा। कोई एक व्यक्ति विशेष का कोई रोल है जो वो भी पुलिस का आरोप है, कोर्ट ने तो अभी सिद्ध नहीं हुआ है। और ये देश में प्रधानमंत्री ने कहा था कि 2022 तक हम पूरे देश में सभी लोगों को आवास देंगे, दो करोड़ की रोजगारी देंगे, मगर आज 10 साल के बाद भी वो तो नहीं बना, मगर बेरोजगारी बढ़ी, ग्रामीण इलाकों में रोजगारी नहीं होने की वजह से ग्रामीण इलाकों से आसपास के क्षेत्र से लोग इमिग्रेट वर्कर्स जो आते हैं वो बेचारे इतने गरीब लोग होते हैं कि ये कैपिटल रीजन के आसपास कोई किराए का मकान भी जो है उन वो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो कहीं ना कहीं जगह पे वो झुग्गी झोपड़ी बना के आवास करते हैं, तो उसको इलीगल एनक्रोचमेंट बताते हुए उसको उसके आवाज़ गिरा देना और उसके लिए उसके को आरोप लगा के कि उसके घर का कोई सदस्य था, वो कोई ये गैर कानूनी या कोई आरोप का उसके पर आरोप लगा हुआ है, तूफान में शामिल था। मैं समझ रहा हूँ ये देश में न्याय तंत्र की भी इसी प्रकार की धज्जियाँ किसी ने नहीं उड़ाई कि जहाँ बिना आरोप सिद्ध हुए लोगों को शिक्षा दी जाती है, उसके परिवार के सदस्यों को शिक्षा दी जाती है और नॉट ओनली that उसको अमानवीयता से बेघर कर दिया जाता है। ब्रिटिश शासन में भी कभी नहीं हुआ था।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। Deepak Babaria जी थे, जनता टीवी से खास बातचीत कर रहे थे तमाम मसलों को लेकर। कैमरामैन सत्येंद्र के साथ स्पर्श शर्मा, जनता टीवी, दिल्ली।